हेलो फ्रेंड्स इस वीडियो में हम बात कर रहे है यूपी की आयूस काउंसलिंग के बारे में जिसके थुरू आपको यूपी में BMS, BHMS and BUMS कॉर्सेस में एडमिशन मिलता है तो देखिए इसकी वेबसाइट है diiusupneet.com जिस पर एक नोटिस आया है जिसमें दिया हुआ है UGIU 2019 के संदर्व में अवगत कराना है कि आवेदन की 22 अगस्थ 2019 से प्रारम हो रही है अध्यतन स्थिति के लिए वेबसाइट को लगातार देखते रहें यानि कि इसमें दिया हुआ है कि आपके जो रजिस्टेशन है वो 22 अगस्थ से स्टार्ट हो जाएंगे और आप फर्दा इन्फोर्मेशन के लिए इसकी वेबसाइट देखते रहें तो देखिए इसकी वेबसाइट पर फिलाल यही दिया हुआ है लेकिन एक न्यूस पेबर में इसकी पूरा सैड्डियूल दिया था कि कॉंसलिंग कब होनी है तो हम आपको वो भी दिखा देते हैं तो देखिए ये न्यूस पेपर की कटिंग है जिसमें पूरा सैट्डिूल दिया हुआ है आई यूस यूजी काउंसलिंग के लिए ये पंजिकरण 22 से आपके पंजिकरण 22 से स्टार्ट हो जाएंगे बाकिस में दिया हुआ है आई यूस मेटिकल कॉलेजों में परवेश के लिए काउंसलिंग 22 अगस से सुरू होगी अब भ्यारती काउंसलिंग में सामिल होने के लिए 22 से 31 अगस तक ऑनलाइन पंजिकरण करा सकेंगे तो आपके रजिस्टेशन 22 से 31 अगस तक होंगे जो की ओनलाइन होंगे ओनलाइन विकल्प भरने के लिए 31 अगस से 2 सितंबर तक का समय मिलेगा आपको च्वाइस फिलिंग 2 सितंबर तक करनी है सीट आफटन 5 सितंबर को होगा और आपका रिजल्ट 5 सितंबर को आएगा पहले चरण को काउंसलिंग से आवंटिद सीट का सत्यापन 9 से 12 सितंबर तक होगा और आपका वेरिफिकेशन 12 सितंबर तक होगा और सेकेंड काउंसलिंग 17 सितंबर को होगी तो देखिए यदि आप UP से बिरॉंग करते हैं यानि कि UP के रहने वाले हैं और आपका high school इंटर UP से है तो आप UP में government and private किसी भी college में admission ले सकते हैं और यदि आप UP के रहने वाले नहीं है आपने इंटर कहीं भार से किया है तो आप UP में केवल private seatों पर admission ले सकते हैं और BUMS में admission लेने के लिए आपके पास 10th में उर्दू होनी compulsory है तो इन सबी बातों को आपको ध्यान रखना है और आगे जैसे कोई वी information आएगी हम आपके साथ share कर देंगे इसलिए अपने मारे चनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले और साथ में बैल आइकन भी प्रेस कर ले जैसे कि आपको notification मिलता रहे थैंक यूँ आप